Hello student, student काफी दिनों से request आ रही है student की physiotherapy को लेकर Physiotherapy course के बारे में complete information को बहुत सारे student ऐसे हैं जो request कर रहे हैं कि इसके बारे में complete information हमको दीजिये कि कहां से हम इस course को कर सकते हैं, क्या eligibility criteria है, करने के बाद क्या इसमें स्कोफ है कितने रुपय तक हमको जौब लग सकती है आगे इसमें क्या फ्यूचर है बहुत सारे सवालों के जवाब मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट होने वाली है खासकर उन लोग के लिए जो फिचो थरीपे में इंटरस्टेड हैं इस कोर्स को करना चाते हैं और या फिर अपने किसी रिलेटिव को बताना चाते हैं या किसी अपने भाई या बहन को करवाना चाते हैं बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट वीडियो है अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए साथी बैल आकन को प्रेस करिए जिससे कि आगे मेरा जो भी वीडियो आता है वो आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिलेगा और आप समय से सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर प्राप्त कर पाएंगे तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायलोजी आपकी यहाँ पर 10 प्लस 2 में सब्जक्ट होना चाहिए विद 50% of marks अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं 45% marks अगर आप किसी कैटेगरी से हैं ठीक है तो यह eligibility criteria आपका है अब बात आती है इस course में आपका admission कैसे होगा साथी कहां कहां कौन क में बात करेंगे इसमें कि क्या scope इसका है और future में क्या option आपके पास BPD को करने के बाद आपके पास बसता है ठीक है इन सभी चीजों पर हम चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करते हैं कि आप कैसे इसमें admission ले सकते हैं तो देखिए इंडिया में दो तरीके हैं BPD को करने के प कुछ college हों के नाम में आपको यहां पर बता दे रहा हूँ जहां से अगर आप BPD करते हैं इनकी website पर आप जाकर देखिए बहुत साले college ऐसे हैं जो अपना खुद का एक अलग से entrance exam कराते हैं और admission उस entrance exam के थूरू इन courses में लेते हैं ठीक है मलब इन courses की क्या है BPD में वहां प कर आए जाता है ठीक तो जो college हैं उनके बारे में मैं आपको बता दूँ पहला जो college है आपका बो है आई-पी-एच आई-पी-एच करके आप इसकी website पर जाकर भी आप देख सकते हैं ठीक है दूसरा है वह आपका NIOH यह मैं sort form आपको बता रहा हूं इनी नामों से आपको website भी यहां पर मिल जाएंगी ठीक है गोगल में जब आप सर्च करेंगे तो इनी नामों से आपको website भी यहां पर मिल जाएगी और तीसरा जो college है जो काफी अच्छ है यहां पर माना जाता है वो है आपका SB NIRTAR ठीक है SB NIRTAR SB मला स्वामी विविकानन्द करके कुछ college का नाम ह है ठीक है तो आप इनका जो फुल नेम है आपको इनकी website पर मिल जाएगा यह जो है मैं आपको short form इनकी website की बता रहा हूं तो यहां पर जाकर आप देखेंगे यह जो तीन college है काफी अच्छे college आपके माने जाते हैं इसके बाद अगर आपको करना है तो आप जिपमर से कर सक सकते हैं यह भी college जो है यहां पर आपके bpt के लिए अच्छे माने जाते हैं और कोई अगर आपके private college की अगर आप बात करें तो आपके area में अगर कोई private college है तो उसकी reputation क्या है उस private college की कितने दूनों से यह course चला जा रहा है कितने बैच वहां से निकल चुके हैं और hospital में internship कर रहे हैं या नहीं करवा रहे हैं इन सभी चीजों को आपको देखकर वहां पर भी आप admission ले सकते हैं क्या fees structure है यह भी आप यहां पर देख सकते हैं ठीक है अब मैं आपसे यहां पर बात करूं यहां पर कि यह कितने साल का होता है यह college आपके मैंने बता दिये क्या eligibility criteria यह हमन आप बात आती है यह course करने के बाद आपके पास और क्या क्या option है आपका scope क्या है और आपके option क्या क्या है तो देखिए आपके पास जो 2 ऑप्सन इसके बात होते हैं या तो बीपिटी करने के बाद आप सीधा यहां पर job करने लगई आपना clinic आप चला सकते हैं दूसरा एक और डिग्री होती है यह यूजी डिग्री है पीजी भी इसमें कर सकते हैं MPT Master in Physiotherapy भी आप इसमें कर सकते हैं इसमें आपकी जो ब्रांचेज हैं वो चार ब्रांचेज आपकी है ठीक है आप और तो पैडिक्स में आपको बीपीटी के बाद आप अगर MPT करते हैं तो और तो ठीक है और आपका काडियो में भी होता है तो यह ब्रांचेज आपकी यहां पर होती है और एक चीज मैं आपको यहां पर और बताना चाहूँगा कि अगर आप किसी भी BPT कोर्स में admission ले रहे हैं तो आपको धियान रखना है कि वो आपका IAP से approved होना चाहीं है ठीक है ना IAP क website का जो है वो आप जाए गूगल पर देखिए IAP जब आप सर्च करेंगे तो वहां पर आपको यहां पर मिल जाएगा IAP में कौन कौन से जो college हैं वो approved हैं इंडिया में कौन से private college approved हैं कौन से government college हैं जहां पर यह फिजियो थेरपी का course आपका चलाय जा रहा है तो ध्यान रख है कि फिजियो थेरपी में आप क्या-क्या यहां पर पढ़ते हैं और क्या-क्या चीजें हैं जो फिजियो थेरपी में आपको पढ़ाय जाती है तो इसके बारे में आपको पढ़ाय जाता है वो सेम बैसा ही आपको medical course है तो आपको पूरी जो human body उसके बारे में आपको पू सब्जेक्त को उनमें आपको ड़ाता है इâte कि आ पर बांगां किकर proceeds का इन camera कर थे आपको की यहां पर अनुज़ करते हैं थर्पी यहां पर आपको एक रास्ता बता है इन सब्रहरत के लूओ पर और यहां कई आप its deal focus करते हैं तो यह र Granny आप को क्या-क्या यहां पर पढ़ाए जाता है अब बात आती है कि मैने आपको एक रासता बताया था कि आप M.P.T. करके आप क्या कर सकते हैं आप पर P.G. की डृग्री यहां पर ले सकते हैं दूसरा है कि केवल B.P.T. अगर किसी ने क्या है तो इसके पास क्या क्या स्कोप है वो कहां कर सकता है कहां कहां जा कर मलब किस तरीके से उसकी अर्णिंग यहां पर होगी BPPT कोर्स को करने के बाद उसके बारे में आईए डिटेल में चरचा हम लोग कर लेते हैं तो सबसे पहला जो आपके पास आपस आपस प्रॉप्स करता है और तो पेडिक से यहां पर बात कर ले नहीं रहती है बहुत सारे डॉक्टर के आज क्या होता है इस समय तो सर्किल बनाया जा रहा है जहां पर आपका माली जे किसी की बोन टूटी है या फिर किसी को पैरलाइज है कोई तो ऐसे पेशेंट जहां हॉस्पिटल में आते हैं वह पर एक जगा होती है यहां पर आपका फिजियो थेरपी क्लिनिक अलग से वहां पर बनाया जाता है एक बड़े अगर आप हॉस्पिटल में जाएंगे या किसी मेडिकल कॉलेज में भी अगर आप जाते हैं तो आपको हर जगा मिलेगा तो आपके पास वहां पर भी आप्श पर बन सकते हैं तो आपके बास तीन आपर हो गए पहला आप खुद का फिजियो थेरपी क्लिनिक चला सकते हैं दूसरा किसी होस्पिटल में आप डॉक्टर के तौर पर आप काम कर सकते हैं तीसरा जो है आप लेक्शिर यहां पर बन सकते हैं और चौता है आपके पास जो जिसका होता है वो होता है आपका फिजियो थेरपिस्ट सबसे पहले उस पिलियर के पास हमारा फिजियो थेरपिस्ट ही पहुंसता है तो ऐसी जगा पर आप यहां पर काम कर सकते हैं तीसरा जो है आपका पांचमा जो है वो है आपका की हेल्थ अविर्नेस प्रोग्राम बह होता है वहोता है अपना खुद का physiotherapy qliniq अगर आपके अंदर काभलियत यहां पर आपकी community किया requirement है क्या आपकी वहां पर जरूरत है उसको देखती हुए physiotherapy में काफी scope है और वहां पर एक अच्छा physiotherapy पी क्लिनिक आप यहां पर चला सकते हैं ठीक है आगे आप इसमें और भी ऑप्सन होते हैं बीपीटी करने के बाद आप MPT कर सकते हैं यह तो मैं आपको अलड़ी बता चुका हूँ साथ ही आप इसमें आगे PhD भी आप इसमें कर सकते हैं आप रिसर्ज छेतर में भी इसमें जा सकते हैं ठीक है तो यह सारी संबावनाएं आपके पास होती हैं फिजियो थेरपी में और अगर इससे रिलेटेट कुछ और जानकारी आपको चाहिए मतलब इससे रिलेटेट कोई और डाउट हो कोई और सवाल हो तो आप मुझे से कमेंट सेक्सर में यहाँ पर पूछ सकते हैं मैंने आपको जितनी भी जानकारी आपके लिए जरूरत थी फिजियो थेरपी से रिलेटेट सब जानकारी मैंना जैसे ही मुझे समय मिलेगा तुरंट आपके सवालों के जवाब देनी के मैं कोसिस करूँगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो